आप देख रहे हैं Alpha Defense. Alpha Defense Hindi में आपका स्वागत है। आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं Social Media पर, Facebook, Instagram, Twitter और इंग्लिश व्यूअर्स हमें ज्वाइन कर सकते हैं Alpha Defense इंग्लिश पर। आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो।
आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे LITENING POD के बारे में और समझने की कोशिश करेंगे कि ये पॉड भारतीय सेना में किस काम आता है और इसकी क्या विशेषताएं हैं। इजराइल में बना हुआ ये LITENING POD जब फाइटर जेट्स के ऊपर लगाया जाता है, उसके बाद fighter jet pin point accuracy के साथ में ग्राउंड अटैक कर सकते हैं। ये पॉड दुनिया में सबसे ज्यादा यूज किए जाने वाला टारगेटिंग पॉड है और इस पॉड के प्रयोग से किसी भी फाइटर जेट की कॉम्बैट इफेक्टिवनेस बहुत हद तक बढ़ जाती है। आमतौर पर फाइटर जेट्स को कुछ इस तरीके से बनाया जाता है कि ये एयर टू एयर कॉम्बैट के लिए पहले से ही तैयार होते हैं, लेकिन जब बात आती है एयर टू ग्राउंड अटैक की, तब फाइटर जेट के पास में पूरी कैपेबिलिटी नहीं होती है कि उतनी ऊंचाई से जमीन पर एक छोटे से टारगेट को देखें और उसके ऊपर प्रिसीजन गाइडेड बॉम्ब मारे। आजकल के लेटेस्ट फाइटर जेट इस चीज को करने में सक्षम है और इसका सबसे बड़ा कारण है ये टारगेटिंग पॉड्स। इन टारगेटिंग पॉड्स की मदद से काफी तेजी से काफी ऊंचाई पे उड़ रहे फाइटर जेट बड़ी ही आसानी से पिन पॉइंट बॉम्बिंग करने में सक्षम होते हैं। काफी सारे लोग हाई बैंड जैमर यानी कि जैमर पॉड और टारगेटिंग पॉड के बीच में कंफ्यूज हो जाते हैं। जहां टारगेटिंग पॉड का प्रयोग एयर टू ग्राउंड रोल में किया जाता है, वहीं जैमर पॉड का प्रयोग electronic warfare, electronic counter measure और हाई बैंड जैमिंग में किया जाता है। मान लीजिए कि एक फाइटर जेट एनिमी एयर स्पेस में घुसता है और उसका रोल है दुश्मन के इन्फेंट्री कॉलम के ऊपर बॉम्बिंग करना। वैसे तो यह मिशन काफी सिंपल लगता है, लेकिन होता नहीं है। ऐसी कंडीशन में पहले फाइटर जेट को एनिमी एयर स्पेस में घुसना पड़ेगा और घुसने के बाद अपने टारगेट को ढूंढना पड़ेगा। ढूंढने के बाद इस टारगेट को आइडेंटिफाई करना पड़ेगा कि ये वही टारगेट है जिसके लिए वो एनिमी एयर स्पेस में आया था, और उसके बाद इसको मार्क करके इसके ऊपर ये फाइटर जेट बॉम्ब गिरा सकेगा। इतना सब कुछ ये फाइटर जेट केवल एक टारगेटिंग पॉड की मदद से कर सकता है और LITENING टारगेटिंग पॉड दुनिया के सबसे अच्छे पॉड्स में से एक है। अगर इस पॉड को ध्यान से देखा जाए तो इस पॉड में तीन हिस्से होते हैं। पहला हिस्सा जिसको फॉरवर्ड सेक्शन कहा जाता है और फॉरवर्ड सेक्शन में इस पॉड के सारे सेंसर्स रखे जाते हैं। इस सेक्शन के पीछे वाले सेक्शन को आफ्टर सेक्शन कहा जाता है और आफ्टर सेक्शन में इस पॉड की सारी इलेक्ट्रॉनिक्स होती है और सबसे आखिरी वाले हिस्से को एनवायरमेंटल कंट्रोल यूनिट कहा जाता है। आइए देखते हैं इन सभी सेक्शन को डिटेल में। आइए शुरुआत करते हैं फॉरवर्ड सेक्शन से। जैसा कि वीडियो में पहले बताया गया है कि फॉरवर्ड सेक्शन में इस पॉड के सभी सेंसर्स होते हैं। इन सेंसर्स की मदद से जमीन पर छोटे से छोटे टारगेट को ये पॉड बड़ी ही आसानी से देख सकता है और उसके बाद उस पर निशाना लगा सकता है। इस पॉड का सबसे इंपॉर्टेंट सेंसर है फॉरवर्ड लुकिंग इंफ्रारेड सेंसर यानी FLIR।
ये सेंसर टारगेट के ऊपर की हीट को इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स में बदल देता है और इन इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स के माध्यम से टारगेट की एक इंफ्रारेड इमेज मॉनिटर पर आ जाती है। इस पॉड में जो अगला सेंसर है उसको लेजर डेजिग्नेटर और लेजर रेंज फाइंडर कहा जाता है। इस सेंसर की मदद से टारगेट एयरक्राफ्ट से कितना दूर है और टारगेट कहाँ है पता लगाया जा सकता है। ये सेंसर लेजर को भेजता है और टारगेट से रिफ्लेक्ट होकर आई लेजर रेज को ये इंटरसेप्ट करता है। क्योंकि आपको लेजर की स्पीड पता है, इस वजह से टारगेट कितनी दूर है और कहाँ है ये बड़ी ही आसानी से कैलकुलेट किया जा सकता है। अगला जो सेंसर है उसको narrow field of view charge coupled devices कहा जाता है। Charge coupled devices high speed camera होते हैं और इन हाई स्पीड कैमरास को नैरो फील्ड ऑफ विथ के लिए कॉन्फ़िगर किया जाता है। अगर इसे सिंप्लीफाई करके समझा जाए तो ये एक तरीके का हाई स्पीड कैमरा है जिसको क्लोजअप शॉट के लिए कॉन्फ़िगर किया गया है, यानी कि बहुत ही ज्यादा हाई जूम के लिए। इस सेंसर की मदद से ग्राउंड फोर्सेस क्लोजिंग सपोर्ट के दौरान फाइटर जेट को ये बता सकती हैं कि ये टारगेट है जिसके ऊपर बॉम्बिंग करनी है। इस पॉड का अगला सेंसर है wide field of view charge coupled devices. ये सेंसर भी narrow field of view CCD की तरह हाई स्पीड कैमरा है, लेकिन डिफरेंस ये है कि इस सीसीडी का फील्ड ऑफ विथ वाइड है, यानी कि ये कैमरा एक वाइड एंगल लेंस की तरह काम करता है और ये ज्यादा बड़े एरिया की पिक्चर लेने में सक्षम है। यानी कि अगर लार्ज एरिया का रिकॉनेसेंस करना हो तो इस सेंसर का प्रयोग किया जाता है और जब एक बार टारगेट लोकेट हो जाता है तो narrow field of view CCD की मदद से उस टारगेट के ऊपर जूम करके उसको आइडेंटिफाई कर लिया जाता है। जब फाइटर जेट टारगेटिंग कर रहे होते हैं तो ये फाइटर जेट हवा में चल रहे होते हैं और इन फाइटर जेट्स की पोजीशन लगातार चेंज हो रही होती है। ऐसे में टारगेटिंग काफी ज्यादा मुश्किल हो जाती है क्योंकि टारगेट और फाइटर जेट के बीच का डिस्टेंस स्टेबल नहीं है और वो बदलता रहता है। और इस चीज को ऑफसेट करने के लिए इस सेंसर में इनर्शियल गाइडेंस किट प्रोवाइड की गई है और इस इनर्शियल गाइडेंस किट की मदद से इन सेंसर से आ रहे डेटा को ऑफसेट कर दिया जाता है, जिससे एयरक्राफ्ट की लोकेशन चेंज का फर्क इन कैलकुलेशंस पर नहीं पड़ता है। आइए अब बात करते हैं इस पॉड के आफ्टर सेक्शन के बारे में। इस पॉड के आफ्टर सेक्शन में इस पॉड की सारी इलेक्ट्रॉनिक्स होती है। ये इलेक्ट्रॉनिक्स मॉड्यूल के तौर पर लगाई जाती है। आमतौर पर इस सेक्शन में तीन डिफरेंट मॉड्यूल्स होते हैं और इन तीनों अलग-अलग मॉड्यूल्स का अलग-अलग काम होता है। इसका सबसे पहला मॉड्यूल इस पॉड के सबसे इंपॉर्टेंट सेंसर की इलेक्ट्रॉनिक्स होती है, यानी कि फॉरवर्ड लुकिंग इंफ्रारेड सेंसर की इलेक्ट्रॉनिक्स। फॉरवर्ड सेक्शन में जो फॉरवर्ड लुकिंग इंफ्रारेड सेंसर होता है वो टारगेट की हीट एनर्जी को इस इलेक्ट्रॉनिक यूनिट तक पहुंचाता है और ये इलेक्ट्रॉनिक यूनिट उस हीट एनर्जी को इलेक्ट्रिकल सिग्नल में बदल देती है।
इस सेक्शन में जो दूसरा मॉड्यूल होता है उसको कहा जाता है सिस्टम इलेक्ट्रॉनिक्स यूनिट। इस मॉड्यूल में फॉरवर्ड सेक्शन में जितने भी सेंसर्स होते हैं उनकी इलेक्ट्रॉनिक्स इसी मॉड्यूल में होती है और इनके अलावा इन सभी हाई स्पीड कैमरास की स्टोरेज भी इसी यूनिट में होती है। इस यूनिट की मदद से फॉरवर्ड सेक्शन में जितने भी सेंसर्स होते हैं उनकी पावर सप्लाई भी इसी यूनिट से जाती है और इसीलिए इस सेक्शन की ये सबसे इंपॉर्टेंट यूनिट होती है। इस पॉड के इफेक्टिव ऑपरेशन के लिए इस पॉड के सेंसर्स को मूव करना पड़ता है और ये मूवमेंट सर्वो मोटर्स की मदद से होती है। इस पॉड में जो तीसरी यूनिट होती है वो इन सर्वो मोटर्स की पावर यूनिट होती है और इस पावर यूनिट की मदद से इस पॉड में जितनी भी सर्वो मोटर्स होती हैं उनको चलाया जाता है। जैसा कि आप जानते हैं ये फाइटर जेट काफी ज्यादा ऊंचाई पर उड़ते हैं और जितना ज्यादा ऊंचाई पे उड़ते हैं वहां का तापमान उतना ही कम होता है। इलेक्ट्रॉनिक्स को सही तरीके से काम करने के लिए एक एम्बिएंट टेम्परेचर की जरूरत पड़ती है और इस टेम्परेचर को बनाए रखने के लिए इस पॉड में इन्वायरमेंटल कंट्रोल यूनिट लगाई गई है। ये यूनिट पॉड के पिछले हिस्से में लगी हुई होती है जिसमें एक फैन होता है और एक हीटिंग यूनिट होती है। इस यूनिट की मदद से इस पॉड के अंदर का तापमान बनाए रखा जा सकता है जिससे इसकी परफॉर्मेंस में कोई बदलाव नहीं आता, चाहे ये पॉड जमीन पर हो या काफी ज्यादा ऊंचे आसमान में। भारतीय वायुसेना बहुत ही अलग-अलग तरीके के फाइटर जेट उड़ाती है, लेकिन इन सभी फाइटर जेट्स में LITENING POD का प्रयोग होता है, चाहे वो फाइटर जेट हो Su thirty M K I, MiG twenty nine U P G, Mirage two thousand, Jaguar या एच ए एल तेजस। भारतीय वायुसेना LITENING जी फोर और LITENING थ्री का प्रयोग करती है। फिलहाल इसराइल एक नए पॉड पर काम कर रहा है जिसमें सिंथेटिक अपर्चर रेडार होगा, जिससे इस पॉड की क्षमता और भी ज्यादा बढ़ जाएगी। इतना ही नहीं, इसराइल F thirty five Lightning two के लिए भी एक पॉड का निर्माण कर रहा है, जो पॉड भारतीय AMCA के लिए एक बहुत ही बेहतरीन पॉड रहेगा।
आपको क्या लगता है, बताइए हमें कमेंट सेक्शन में। आगे आप कौन सा वीडियो देखना चाहते हैं, बताइए हमें कमेंट सेक्शन में। वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसको अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें और अगर नहीं पसंद आया तो बताइए हमें कमेंट सेक्शन में आखिर क्यों। देखते रहिए Alpha Defense. धन्यवाद, जय हिंद।